दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के खास कार्यक्रम आज की बात में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक बहुत जाने पहचाने नेता हुआ करते थे कांग्रेस पार्टी में, बहुत पुरानी बात नहीं है। उनका नाम था सीताराम केसरी जी। राष्ट्रीय अध्यक्ष भी पार्टी के बने, केंद्रीय कल्याण मंत्री थे। वो अक्सर कहा करते थे और उनके बारे में उनके जो समर्थक थे वो भी ये बात कहा करते थे। ये बहुत मशहूर जुमला था कि न खाता न बही, जो केसरी कहे वही सही। कुछ वैसा ही इस वक्त दिखाई दे रहा है अपनी सरकार को लेकर। सरकार आधिकारिक जो आंकड़े आते हैं अपने, उन पर भी अंकुश लगाती नजर आ रही है। यानी उसको यह लगता है कि जो आंकड़े गैर जरूरी हैं उसके लिए या जिनको वो छुपाना चाहती है, लगता है कि उसकी इज्जत पर जैसे बट्टा पड़ रहा हो, तो उन आंकड़ों को वो कोशिश करती है कि फाइलों से बाहर कर दिए जाएं, या अगर प्रकाशन हो आंकड़ों का तो सारी जो आंकड़ेबाजी है उससे उनको दरकिनार कर दिया जाए ताकि लोगों तक वो आंकड़े ना पहुंचे। कमाल की बात है, यानी सरकार और उसको चलाने वाले लोग जो सोचें उसी तरह के आंकड़े आवें। तो आंकड़े और फैक्ट्स, तथ्य अगर नहीं आएंगे तो जाहिर है आप करेक्शन कैसे करेंगे, आप अपनी कमियों को कैसे दूर करेंगे। ये एक बड़ी समस्या इस सरकार के साथ है। अभी NCRB यानी नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के आंकड़े आए हैं। ये आंकड़े एक समय पर आते रहते हैं और देखा ये जाता है कि आमतौर पे लेट होता है। दूसरे कई मुल्क हैं दुनिया के जहां डेमोक्रेसीज हैं, वहां एक साल के बाद तत्काल आंकड़े आ जाते हैं, लेकिन अपने यहाँ इतना विशाल देश है, लोग कहते हैं कि जटिलताएं हैं, इसलिए आंकड़ों के आने में देर होती है। तो इस बार जो नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के आंकड़े आए हैं वो 2017 के आंकड़े जो 2018 के अंत तक आ जाने चाहिए थे, वो 2019 के अंत में आ रहे हैं। सोमवार को ये आंकड़े जारी हुए। एक साल से भी ज्यादा का विलंब है इनमें, इन आंकड़ों के आने में। और क्यों ऐसा हुआ इसके बारे में बहुत ठोस कोई कारण नहीं दिया गया। इसमें नए जो सब हेड्स दर्ज किए जाने की बात थी, नए सब हेड्स में Mob lynching, हेट क्राइम, खाप के आदेश पर हत्या या प्रभावशाली लोगों की तरफ से हत्या, धार्मिक कारणों से असहिष्णुता जिसको आप कह सकते हैं, इंटॉलरेंस, चाहे वो रिलीजियस हो, कम्युनल हो या एथनिक हो, इन कारणों से जो अपराध होते हैं, इन सबको इस बार शामिल किए जाने की बात आई थी। पर जब रिकॉर्ड आया है, जब आंकड़े जारी हुए हैं, तो इसमें ऐसा नहीं हो सका है। और 2017 के राष्ट्रीय आंकड़े जो 2018 के अंत तक आ जाने चाहिए थे, इतना विलंब होने के बाद भी जो नए सबहेड बने वो खाली, बल्कि उनको दिया ही नहीं गया।
नए सब हेड्स सिर्फ साइबर क्राइम और राज्य के खिलाफ अपराध के जो मामले हैं वो जोड़ दिए गए हैं। लेकिन जो दिलचस्प बात है कि अखबार वालों को यानी पत्रकारों को जो पूछा जब उन लोगों ने कि भाई ऐसा क्यों हुआ, तो ब्यूरो के उच्चाधिकारियों ने बताया कि जो आंकड़े आए थे हमारे पास Mob lynching और हेट क्राइम्स के, उन आंकड़ों में कुछ गड़बड़ी नजर आ रही थी, क्योंकि स्टेट से आंकड़े आए थे और राज्यों की तरफ से आए इन आंकड़ों में गड़बड़ी कुछ थी। उसमें ऐसा लगता था कि एक संतुलन नहीं है। तो अगर संतुलन नहीं है तो साइबर क्राइम के जो नए सब हेड्स हैं या स्टेट के खिलाफ क्राइम के, उनको कैसे लोगों ने समझ लिया कि ये बहुत अच्छे हैं और बहुत सही हैं? तो ये अजीब बात है कि जो प्रोफार्मा बदला गया था उनको उसमें कुछ ऐसे सब हेड्स जो हैं उनको तो भरा गया, लेकिन कुछ सब हेड उनको खाली रखा गया। ये कुछ बात हजम होने वाली नहीं है। तो इसी से मुझे सीताराम केसरी जी की याद आई कि उनका कहना था कि लिखे न पढ़े कोई बात नहीं, कागज पर न कोई बात रहे कि भाई कितना पैसा आया कितना गया। वो कोषाध्यक्ष उन दिनों हुआ करते थे कांग्रेस पार्टी के। तो जो हम कहते हैं वही सही मान लिया जाए। तो वैसे ही हमारी सरकार और उसके जो रिकॉर्ड ब्यूरो है या उसके जो आंकड़ों को जारी करने वाले लोग हैं, उनका है कि जो उनको पसंद आए वो आंकड़े तो वो दे रहे हैं, क्योंकि वो आंकड़े बाबा आदम के ज़माने में बहुत बहुत समय से, दशकों से चला आ रहा है, तो उनको तो भर दिया जा रहा है क्योंकि उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जिन आंकड़ों को लेकर समाज में हाल के वर्षों में काफ़ी विचारोत्तेजना थी, काफ़ी विवाद था, सरकार की काफ़ी भद्द हो रही थी, उन आंकड़ों से ब्यूरो ने दरकिनार कर दिया है अपने को। और मुझे ऐसा लगता है कि इसके पीछे जरूर कहीं ना कहीं जो अपना रिकॉर्ड ब्यूरो है उस पर दबाव रहा होगा। लेकिन राज्य के खिलाफ जो ऑफेंस है, जैसे राजद्रोह वगैरह के आंकड़े पहली बार NCRB में शामिल हुए हैं और बताया गया है कि पहले राजद्रोह, राज्य के खिलाफ युद्ध ठानना, सरकारी संपत्ति का नुकसान पहुंचाना जैसे ऑफेंसेस उसके मुकाबले जो पहले हुआ करते थे उनसे बहुत बढ़ गए हैं। 2016 में ऐसे ऑफेंसेस 6986 थे, इस बार 9013 हैं। राजद्रोह के सर्वाधिक मामले, दिलचस्प बात यह है कि जम्मू कश्मीर से नहीं है, भारतीय जनता पार्टी के शासन वाले असम से हैं, 19 मामले। वहां तो किसान नेताओं को भी राजद्रोह के मामले में फंसा दिया जाता है। मुझे अच्छी तरह याद है कि वहां पर अखिल गोगोई को, जो बहुत ही कर्मठ कार्यकर्ता हैं, उनको राजद्रोह के मामले में फंसा दिया गया। हरियाणा जो दूसरा एक भारतीय जनता पार्टी शासित राज्य है, वहां 13 मामले दर्ज हैं। इसके बाद जम्मू कश्मीर का नंबर आता है, छत्तीसगढ़ और पूर्वोत्तर के अन्य राज्यों का। ओवरऑल अगर देखा जाए तो राज्य के खिलाफ ऑफेंस में हरियाणा 2576 और यूपी 2055 सबसे आगे बताए जा रहे हैं, जो ओवरऑल इसमें केवल राजद्रोह की बात नहीं है। कुछ समय पहले NSSO के आंकड़ों को लेकर भी विवाद सामने आया था। आप लोगों को याद होगा, हमारे जो दर्शक हैं, हमारे जो श्रोता हैं, उनको अच्छी तरह याद याद होगा कि NSSO के आंकड़ों को लेकर किस तरह सरकार ने अपने सांख्यिकी विभाग को अपने ही आंकड़ों को न जारी करने का हुक्म दे दिया था। और 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले खबर आ रही थी कि NSSO के अपने आंकड़ों के अनुसार इस वक्त बेरोजगारी चार दशकों में सबसे ज्यादा है। सरकार ने अपनी भद्द पिटने के पहले NSSO के पीरियाडिक लेबर फोर्स सर्वे को दबा दिया। इससे क्षुब्ध होकर राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग यानी एनएससी के जो उस वक्त के कार्यवाहक अध्यक्ष थे वो और कुल मिलाकर दो अधिकारी उनके सहित उन्होंने इस्तीफा दे दिया। इसको लेकर भारी विवाद मचा था। नीति आयोग बीच में आ गया। नीति आयोग ने कहा नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, ये है वो है। नीति आयोग ने सरकार का बचाव जम के किया। NCRB के आंकड़ों को लेकर भी कुछ आज वैसा ही नजर आ रहा है, जिसके तहत Mob lynching, <clears throat> धार्मिक घृणा के कारण हुए अपराधों को रिपोर्ट से रिपोर्ट में अलग से दर्ज करने के ब्यूरो के अपने फैसले को रोक दिया गया। वजह सरकार बता सकती है, क्योंकि जो बात ब्यूरो की तरफ से उसके, उसके कुछ आधिकारिक सूत्रों ने बताई है वो हजम होने वाली बात नहीं है कि स्टेट से जो आंकड़े आए थे वो उसमें उसमें सुसंगतता नहीं है, कंसिस्टेंसी नहीं है, या उसमें कुछ अजीब सा कंफ्यूजन है। अगर एक आंकड़े जो आ रहे हैं एक एक सबहेड के वो अगर विश्वसनीय आपको लग रहे हैं तो अचानक दूसरे सबहेड के कैसे अविश्वसनीय लगने लगे। NCRB के जो अद्यतन आंकड़े ये भी बता रहे हैं कि इस वक्त देश में महिलाओं के खिलाफ सबसे अधिक अपराध आज भी उन प्रदेशों में हो रहा है जो आमतौर पे भाजपा शासित हैं। देखिए, बड़ी दिलचस्प बात है कि जो 2017 के आंकड़े आए हैं तो उसमें जैसे मध्य प्रदेश है या दूसरे और जो राज्य हैं, तो अब आज की तारीख में अगर देखा जाए तो वहां सरकारें बदल गई हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सरकारों के बदलने से बिल्कुल माहौल बदल जाएगा, समाज बदल जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। BJP की जगह कांग्रेस आ जाए, कोई भी पार्टी आ जाए, तत्काल उस समाज की संरचना, अपराध की मनोवृत्ति रातों रात नहीं बदल जाती। लेकिन जो आपके पास आंकड़े परोसे जा रहे हैं 2017 के, याद रखने की बात है कि उस समय मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़, इन तीनों राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की सरकारें थीं। तो लेटेस्ट जो आंकड़े हैं दरअसल वो BJP शासित मध्य प्रदेश के हैं, BJP शासित छत्तीसगढ़ के हैं और BJP शासित राजस्थान के हैं। उत्तर प्रदेश के बारे में जरूर ये कहा जा सकता है कि उसके कुछ महीने यानी शुरुआती दो तीन महीने वो समाजवादी पार्टी की सरकार थी, लेकिन चुनाव का माहौल था और उसके तुरंत बाद सरकार जो है BJP की आ गई और आदित्यनाथ योगी जो मुख्यमंत्री बने। तो यूपी में कुल छप्पन हजार ग्यारह मामले दर्ज हुए हैं महिलाओं के खिलाफ क्राइम के, और जो नहीं दर्ज हुए उनकी चर्चा कौन करे, क्योंकि हम सब जानते हैं कि उत्तर प्रदेश और कई ऐसे राज्य देश के हैं जो अपराध को दर्ज न करने के लिए काफी कुख्यात हैं। एफआईआर होता ही नहीं है और गरीब घर की अगर महिला उसके साथ कोई अत्याचार हुआ है तो वो अमूमन ऐसे अपराधों को दर्ज नहीं किया जाता। तीन लाख उनसठ हजार आठ सौ उनचास आंकड़े, उनचास अपराध के मामले पूरे देश में दर्ज हुए और उसमें ये जो राज्य हैं वो काफी ऊपर हैं। इस बार NCRB ने रेप का कॉलम तो रखा है, बलात्कार का कॉलम रखा है, उसके आंकड़े आए हैं, लेकिन गैंग रेप का जो कॉलम है उसको हटा दिया। बड़ी दिलचस्प बात है। समाज की इज्जत बचाने के लिए या शासन की इज्जत बचाने के लिए किसकी? आपके समाज में अगर महिलाओं के खिलाफ अत्याचार के मामले बढ़ रहे हैं, अगर मान लीजिए ये मामले सामने आ रहे हैं, तो उसको छुपाने से क्या फायदा भाई? हमें ये बात नहीं समझ में आ रही है। इस कॉलम को 2012 में शामिल किया गया था और इस बार वो गायब। इसी तरह से दलित, आदिवासी और उत्पीड़ित लोगों पर अत्याचार और अपराध के मामलों में इस बार छह फीसदी बढ़ोतरी हुई है। मध्य प्रदेश, बिहार और राजस्थान में आबादी के अनुपात में सबसे ज्यादा इस मद में क्राइम हुए, इस सबहेड में। न्यू इंडिया में साइबर क्राइम 2016 के मुकाबले सतहत्तर फीसदी बढ़ा है, 77 फीसदी। इस साल यानी 2017 में इक्कीस हजार सात सौ छियानवे मामले दर्ज हुए, जबकि 2016 में सिर्फ बारह हजार तीन सौ सत्रह मामले थे। तो ये जो आंकड़े आए हैं 2017 के, एक तो ये कि इन आंकड़ों को दुनिया की दूसरी जो डेमोक्रेसीज हैं, जहां पर सरकारें आमतौर पे आंकड़ों में पारदर्शिता दिखाती हैं और वो अद्यतन होते हैं आंकड़े। अब आप कल्पना कीजिए 2019 खत्म हो रहा है, लेकिन हमारे पास आधिकारिक तौर पे इस देश की जनता के सामने और इस देश के तमाम उन अधिकारियों के सामने जो आंकड़े आ रहे हैं वो 2017 के, यानी 2018 के आंकड़ों के लिए हमें 2020 नहीं अब 2021 का इंतजार करना पड़ेगा। तो इतने पुराने आंकड़ों को हम अद्यतन और आधिकारिक बताते हैं और उसमें भी कई सब हेड्स हम तय करते हैं और उन सब हेड्स को हम इस आधार पर आंकड़ों के की फाइलों से बाहर कर देते हैं कि साहब इनमें विश्वसनीयता नहीं है। मुझे लगता है कि कुल मिलाकर विश्वसनीयता तो शासन की घटती है इस तरह के फैसलों को लेने से।
तो ये जो मसला NCRB का है वो ज़रूर NCRB के इस इन आंकड़ों को ज़रूर इस रोशनी में देखा जाना चाहिए। और ये जो हम टिप्पणी कर रहे हैं ये सरकार की केवल आलोचना करने के लिए आलोचना नहीं है, ये हम सब की आलोचना है, ये पूरे समाज की आलोचना है कि आखिर हम कैसा देश बना रहे हैं कि हम कहते हैं कि अमुक से मुक्त शासन, लेकिन अपराध से मुक्त शासन की बात ही हम नहीं कर रहे हैं। तो इसी टिप्पणी के साथ आज की चर्चा का हम यहीं समापन करते हैं। दोस्तों, इस पर जरूर सोचना चाहिए, दबाव डालना चाहिए अपने जनप्रतिनिधियों पर, शासन पर और अपने आप पर भी कि आखिर हम कहां खड़े हैं। इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।